ये जो सुरेंद्र कोली है, ये सुरेंद्र कोली जानवर कैसे बना, हैवान कैसे बना?
हम्म।
चूंकि आपने पूछताछ की, वो विस्तृत पूछताछ बताइए, और जिससे जो जिसके बारे में आप बाद में उसका नाम लीजिएगा, जैसे सुरेंद्र है या सुरेंद्र मोनिंदर।
हाँ, मैं विस्तृत पूछताछ में बताता हूँ। हाँ, सुरेंद्र सुरेंद्र शायद 2003 या 4 में पहाड़ से आया था।
हाँ। हम्म।
उसका बहनोई यहाँ रहता था। एक ब्रिगेडियर बधावन थे, उनके यहाँ नौकरी करता था।
हम्म।
ये तो अपनी बहन बहनोई के यहाँ आया। इसको इसके बहनोई ने ब्रिगेडियर बधावन के यहाँ ही काम किया शायद इसने पहले आके।
हम्म हम्म
उसके बाद एक कर्नल गुलाटी थे, उनके यहाँ काम किया।
हम्म।
चार पाँच साल ब्रिगेडियर साहब के यहाँ काम किया, फिर कर्नल साहब के यहाँ काम किया। कर्नल साहब के यहाँ ये शायद एक साल रहा, फिर चला गया, तो फिर उन्होंने दूसरा आदमी रख लिया। जब लौट के आया तो कुछ दिन इसने किसी ढाबे पे अशोकनगर में बर्तन वर्तन साफ किए, कहीं इधर उधर काम किया। फिर एक मेजर थे, मेजर थे सोहन सिंह शायद नाम था उनका, उनके यहाँ भी काम किया। हमने उनसे भी पूछताछ, उनसे जानकारी करी भाई कि ऐसा आदमी आपके यहाँ पाँच चार पाँच साल काम किया, किसी ने एक साल काम किया, किसी कुछ दिन। सोहन सिंह से के बारे में उसने बताया था कि वो मुझे तनख्वाह कम देते तो मैं जल्दी छोड़ देता उनके यहाँ। लेकिन तीनों ये हमारे जब मिलिट्री के अधिकारियों ने बताया कि वो तो बहुत अच्छा आदमी है, Surendra Koli तो ऐसा कर ही नहीं सकता। उनको तो विश्वास के साथ बताया कि वो तो ऐसा कर ही नहीं सकता, वो तो बहुत अच्छा आदमी है।
हम्म। हम्म।
फिर ये बात हमने जब हम वहाँ गए गंगानगर, इनका नार्को टेस्ट, यूपी का सबसे पहला नार्को टेस्ट हुआ था वो जो हमने कराया था, वो Surendra Koli और पंडेर का।
हम्म। Surendra Koli में? हम्म।
तो वहाँ पे एक डॉक्टर पटेल थे, साइकोलॉजिस्ट, जिनके पास हम बैठे रहते थे।
हम्म।
डॉक्टर पटेल से पूछा, मैं सर ऐसे ऐसे बात है, ये जिनके इनने नौकरी करी पाँच पाँच कई कई साल, वो कहते हैं इतना अच्छा आदमी है और ये इतना तो इसने तो एक डेढ़ साल में इतना घट। तो उन्होंने साइकोलॉजिकल बात बताई कि ये जो एक डेढ़ साल दो साल ये अकेला रहा ना और किसी के संपर्क में नहीं रहा, इसका मालिक सेक्सुअल इंटरटेनमेंट करता था, इसकी भी इच्छा होती होगी और ये कर नहीं पाता था, तो उसकी पूर्ति के लिए ये अकेलेपन में साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर का शिकार हो गया।
हम्म। हम्म।
ये डॉक्टर जोमा पटेल थे, उन्होंने ये बताया बताया।
अच्छा। अच्छा, तो मतलब हिंदुस्तान का पहला जो नार्को टेस्ट है यूपी का, वो आपने करवाया सुरेंद्र और moninder pandher का।
हिंदुस्तान का नहीं, यूपी का। हाँ हाँ, Moninder पंढेर का।
तो नार्को टेस्ट में क्या सुरेंद्र बोल रहा था?
नहीं देखिए, नार्को टेस्ट के लिए जब हम लोग गए तो वहाँ गांधीनगर टीम ने हमसे पूछा कि आपने इनसे क्या पूछा, हमसे क्या काय के वो कराना चाहते हो जांच।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैं हम क्वेश्चन बना ले गए थे एसएसपी साहब की राय से कि दो सौ ढाई सौ प्रश्न थे कि साहब इनकी जांच नहीं, तो आपने इसके बारे में क्या पूछा है।
हम्म। हम्म।
अच्छा, मैं मुझे जिन्होंने सिखाया इंटरोगेशन, उन्होंने ये भी सिखाया कि भाई इंटरोगेशन जो करो वो उसको लिखते रहो।
हम्म।
तो मैं लिखता था, ये मेरी शुरू से ही आदत थी। तो मैंने जो इंटरोगेशन इसका किया दोनों का, वो मैं लिखता रहा, वो मेरा रजिस्टर मेरे पास था।
हम्म।
तो मैंने अब वहाँ कुछ कि भाई तुमने क्या पूछा, तो मैंने वही रजिस्टर दे दिया, मैं सर ये हमने पूछा, उन्होंने ले लिया हमसे।